ये वाली चीज़ लूँ या ये वाले, पता नहीं हमेशा कंफ्यूजन बना ही रहता है और डिसाइड करना इतना मुश्किल क्यों हो जाता है। और हमेशा ये जब हमको कोई सजेशन को किसी को देना होता है तो हमको पता होता है कि क्या करना है, लेकिन जब अपने ऊपर पे आते हैं तो कन्फ्यूजन डिसऑर्डर कभी ना ख़त्म वाली अनलिमिटेड प्रॉब्लम्स। कि आप हर रोज़ इन्हीं सब में खुद को फंसा हुआ महसूस करते हैं? क्या आप हमेशा काम में परेशान रहते हैं? क्या आपको लगता है कि आपके रिश्ते ख़राब होते जा रहे हैं? अगर हाँ तो यह समरी आपके लिए ही है। यहाँ पे ट्वेल्व रूल्स दिए गए जो आपको अपने लाइफ में ऑर्डर लाने में हेल्प करेगा या आपको बेकार के झंझटों और तकलीफ़ों से फंसने निकलने में हेल्प करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की बुक समरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं summary of twelve rules for life, जिसे लिखा गया है Jordan पीटरसन के द्वारा। तो अगर इस बुक की बात करें तो चलिए समझते हैं ये करके इन सभी बारह रूल्स को। पहला है stand up straight with your shoulders back. चलिए इसे समझते हैं। क्या आपने कभी हारा हुआ फील किया है? क्या आपको लगता है कि लाइफ बहुत ही अनफेयर है? क्या प्रॉब्लम्स के बोझ तले आप खुद को तला दबा हुआ फील करते हैं? हो सकता है शायद उस वक्त आप निराश होकर के अपना सिर नीचे झुका देते होंगे, आपके कंधे और पीठ भी झुक जाते होंगे। इस बुक के ऑथर Jordan पीटरसन का कहना है कि आपको ज़्यादा देर तक में इस पोजीशन पे बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों? क्योंकि इस पोस्चर की वजह से हम और भी ज़्यादा डिप्रेस्ड फील करने लग जाते हैं। इसके बजाय आप अगर सीधे खड़े होकर के कंधों को स्ट्रेट करके गहरी सांस लेंगे तो आप ज़्यादा अच्छा फील करेंगे। अपने सिर को झुकाए नहीं, उसको ऊंचा रखें। स्माइल करने की कोशिश करें। एक सही पोस्चर और मुस्काना आपकी बॉडी में सेरोटोनिन के लेवल को बढ़ा देता है। अब सेरोटोनिन है क्या? सेरोटोनिन एक हैप्पी हार्मोन है। ये आपकी नसों को आराम देता है, उनको रिलैक्स करने में मदद करता है। ये आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करता है। इस हार्मोन की वजह से आपको अच्छे थॉट्स आते हैं। यहाँ तक कि जानवरों में भी अच्छे पोस्चर को बनाए रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक स्ट्रॉन्ग बॉडी का मतलब होता है सर्वाइव करने का ज़्यादा चांस होना। तो चलिए लॉबस्टर यानी कि केकड़े की बात करते हैं। समुद्र के नीचे गहराई में सर्वाइव करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है। केकड़े की बॉडी में सेरोटोनिन का लेवल बहुत ज़्यादा होता है। उसका शरीर लंबा, स्ट्रेट और स्ट्रांग होता है। ये उसके लिए ये बहुत बड़ा एडवांटेजेस है और ये एक विनर की निशानी है। एक अच्छे पोस्चर वाला केकड़ा अपने एरिया का विनर होता है। वो आसानी से अपने शिकार को फंसा सकता है।
एक अच्छा और सही पोस्चर उसके लाइफ के हर पहलू को बेहतर बना देता है और उसे और ऊपर ले जाता है। वहीं दूसरी ओर एक झुका हुआ केकड़ा हमेशा एक लूजर ही होता है। उसके बॉडी में सेरोटोनिन का लेवल कम होता है, वो कहीं भी ज़्यादा लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर सकता है। ऐसे में उसको एक नए और दूसरे एरिया की तलाश करनी पड़ती है। अगर वो खुद को नहीं बदलेगा तो हमेशा एक बेघर केकड़ा बन के रह जाएगा। शायद उसे कभी कोई साथी भी ना मिले। इंसान भी इस पहलू में बिल्कुल केकड़े की जैसे ही होते हैं। खुद को लूज़र मत बनने दो। अच्छे अच्छे मौक़ों के दरवाजे आपके लिए सिर्फ तभी ओपन होंगे, तभी खुलेंगे जब आपके थॉट्स पॉजिटिव होंगे। तो अपने कंधों और सिर को झुकाए बिना सीधे खड़े होना, स्ट्रेट खड़े होना स्टार्ट कर दो।
अपनी बॉडी में सेरोटोनिन का लेवल को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करो। तो सही पोस्चर या स्ट्रेट खड़े होने से सेरोटोनिन इंक्रीज होता है और ये बहुत अच्छा हार्मोन है। इस अच्छी सी बात को जानने के बाद में अब आगे दूसरे नंबर में बात करते हैं treat yourself like someone you are responsible for helping. मतलब ये कि कुछ लोग होते हैं कि जो थोड़ा सा बीमार होने पर भी अपने आप को हॉस्पिटल में तुरंत डॉक्टर के पास चले जाते हैं, लेकिन जब उनको दवाई लिख के दी जाती है तो उसको ठीक से ठीक से फॉलो नहीं करते। कई लोग पैसे की कमी के कारण से जैसे दवाई नहीं खरीद पाते और कुछ तो बस जिद्दी होते हैं। उनको लगता है कि बीमारी तो बस वैसे ही ठीक हो जाएगी, दवाई खाने की ज़रूरत ही क्या है। उन्हें लगता है कि हम तो बड़े हैं और दवाई तो बच्चों को दी जाती है। ये कितने आश्चर्य की बात है ना कि जब हमारे पालतू जानवर बीमार पड़ जाते तो हम उनका कितना ध्यान रखते हैं, हम उनको डॉक्टर के पास ले जाते हैं, उनको समय पर मेडिसिन देते हैं। ऐसा लगता है जैसे कि हमें अपनी हेल्थ से ज़्यादा उनकी हेल्थ की चिंता है। और बिल्कुल ऐसा ही होता है जब हमारा कोई अपना बीमार हो जाता है, हम उनको सही समय पर दवाई देने के लिए याद दिलाते रहते हैं। हम तो उनको दवाई दिलाने से, खिलाने से पहले खाना खिलाने तक के भी बैठ जाते हैं। हम हमेशा उनसे अपना ध्यान रखने के लिए कहते रहते हैं। तो इससे आप क्या समझे कि दूसरों की परवाह तो हम करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन खुद की नहीं। आपको खुद से भी उतना ही प्यार करना सीखना होगा जितना आप अपने फैमिली और अपने पालतू जानवर से करते हैं। खुद का भी ध्यान रखिए, अपनी अहमियत और वैल्यू को समझना स्टार्ट करिए, डॉक्टर की एडवाइस को फॉलो करें और हाइजीन को अपनी लाइफ का पार्ट बना दे, हेल्दी खाना अपनी डाइट में शामिल करें, बुरी आदतों से बचे, अपने माइंड को पॉजिटिव थॉट्स से भरे और हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहे, अपने माइंड को एक्टिव बनाए रखे। अगर आपने खुद को कंट्रोल करना और डिसिप्लिन करना सीख लिया तो सोचिए आपकी लाइफ कितनी बदल जाएगी, आपकी लाइफ कितनी ऑर्गेनाइज्ड हो जाएगी। अगर आप हेल्दी और खुश होंगे तो इसका पॉजिटिव असर आपके लाइफ के हर पहलू पे पड़ेगा। इसी के साथ आगे बात करते हैं तीसरे रूल की, जो है make friends with people who want the best for you. यानी कि इस बुक के ऑथर Jordan ऑसन छोटे से टाउन में थे। आप कह सकते हैं कि वो जगह काफ़ी स्वस्थ और बोरिंग थी, खासकर ठंड के मौसम में वहाँ कुछ भी करने के लिए नहीं होता था। उनका एक दोस्त था जिसका नाम था एड। वो बहुत ही इंटेलिजेंट और स्मार्ट था, लेकिन वो बहुत ही गुस्सैल था और उसको और नेगेटिव सोच भी रखने वाला टीनेजर बन गया था वो। वो दोनों साथ में पार्टी करते, टाउन में ड्राइव पे जाया करते थे। Jordan ने कॉलेज ज्वाइन कर लिया, लेकिन एड ड्रग्स का गुलाम बन गया था। वैसे तो उसके दोस्तों, वो ऐसे दोस्तों के साथ में समय बिताने लगा जो स्कूल कॉलेज बीच में ही छोड़ दिए थे। Jordan उसकी मदद करने के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा था। एक दिन एड Jordan से मिलने उसके कॉलेज में उसका अपार्टमेंट में गया। Jordan ने उसका बहुत अच्छे से स्वागत किया, लेकिन एड अकेला नहीं था, उसके साथ में उसका दोस्त कार्ल था। Jordan उसको देखते ही समझ गए कि वो दोनों ड्रग्स के नशे में चूर थे। कार्ल नीचे बैठा और ऊपर सीलिंग को घूरने लगा। उसने बोला कि उसकी बॉडी ऊपर हवा में तैर रही थी। आखिर में Jordan ने एड को एक तरफ़ ले जाकर के उसको वहाँ से ले जाने के लिए कहा। एड ने सिर हिला दिया। शायद सिर्फ़ लॉयलिटी की वजह से वो काल के साथ घूमता था। ऐसे लोगों के साथ रहना जो नशा करते हैं, आलसी और लाइफ में जिनका कोई पर्पज ही नहीं है, बहुत दुख की बात है। लेकिन अंत में आप ऐसे लोगों के संगत संगत चाहते हैं, यानी सिर्फ़ आपकी ही चॉइस होती है। आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है, आपको कोई बोल नहीं रहा है, ये आपकी चॉइस टोटली आपकी चॉइस है। इसके अलावा आप ऐसे लोगों के आसपास में रहना चूज़ कर सकते हैं जो पॉजिटिव सोच रखते हैं, जो लाइफ में हमको आगे बढ़ने के लिए इंस्पायर करते हैं। अच्छे लोगों की कंपनी रखने से हम खुद को दुख और तकलीफ़ से बचा सकते हैं। लाइफ में पर्पज़ होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। हर दिन बदलाव का एक नया मौका लेके आता है। अपने पास्ट को पीछे छोड़ करके आगे की ओर बढ़े। अच्छे दोस्तों का साथ आपको लाइफ में मीनिंग ढूँढने में हेल्प करता है। अगर आप इन बदलावों को अपनाते हैं तो आने वाली ज़िंदगी में होप यानी कि उम्मीद, प्यार और खुशियाँ आपका इंतज़ार कर रही होगी हमेशा के लिए। तो इसी उम्मीद के साथ में आप आगे बढ़ते हैं चौथे रूल के लिए। Compare yourself from yesterday for tomorrow. तो हु समफुअल्स यानी कि इमेजिन करिए कि एक आप एक दिन सोशल मीडिया ब्राउज करें और आपके दोस्तों के इमेज आपके सामने आ जाए, आप उनकी इमेज देखने लग जाते हैं। उनमें से कुछ यूरोप में वेकेशन बनाने गए थे तो किसी को जॉब में प्रमोशन मिला, कुछ लोगों को उनका लाइफ पार्टनर मिल गया, उनकी शादी हो गई, किसी को अपने फ़ील्ड में अवार्ड मिला है और किस कुछ ने अपनी मास्टर्स की डिग्री कंप्लीट कर दी। तो अब आप खुद को उनसे कंपेयर कर लगने लग जाते हैं कि कहाँ वो लोग लाइफ में मज़े कर रहे हैं और वहीं आप दूसरी तरफ़ है जो अपने अस्त व्यस्त और गंदे अपार्टमेंट में अपने बिल्ली के साथ में अकेले बैठे बियर पी रहे हो। तो अब यहाँ पर बहुत इनसिक्योर और जेलस फील करने लग जाते हो। आप तो यहाँ तक सोच लेते हो कि शायद आप बिना कुछ खास किए, बिना कुछ ऐसा किए जिस पे आप प्राउड फील कर सके, ऐसे ही अकेले मर जाएँगे, लेकिन ये बिल्कुल भी सच नहीं है। अगर आप म्यूजिशियन है तो आप खुद को द ग्रेट मोजार्ट से कंपेयर ना करें। अगर आप शेफ है तो खुद को मास्टर शेफ गॉर्डन रामसे से कंपेयर ना करें। आपके पास अपनी यूनिक स्किल है, आप उनसे अलग है और उनसे कम भी नहीं है। आप खुद में एक कमाल के इंसान हैं, बिल्कुल आपके जैसा इस पूरी दुनिया में दूसरा कोई नहीं है। आप जैसे हैं खुद को वैसे ही एक्सेप्ट करिए, स्वीकार करिए। आपकी जो स्पेशल स्किल है उसको इम्प्रूव करें। दूसरों की नकल करेंगे तो ना उनके जैसा बन पाएँगे और ना ही आपकी खुद की कोई अलग पहचान बन पाएगी। खुद को दूसरों से कंपेयर करने के बजाय आप कल क्या थे उससे खुद को कंपेयर करें, सिर्फ तभी आप असल में फ़र्क देख पाएँगे और समझ पाएँगे। हर दिन खुद को कल से बेहतर बनाने की कोशिश करें, अपनी स्किल को प्रैक्टिस करते रहे और अपने प्रोग्रेस को ध्यान से नोटिस करें। आपको सच में खुद पे प्राउड फील होने लगेगा। इनसिक्योर होना अच्छी आदत नहीं है। सोशल मीडिया ब्राउज करने से हमको खुद में कमियाँ निकालने के बजाय अपना टाइम और एनर्जी किसी प्रोडक्टिव चीज़ में लगा दें।
अगर आप काम को कल पर टालने की आदत को छोड़ करके प्रैक्टिस करने में समय लगाएँगे तो आप बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं।
जो आपको पसंद है बस उसको करते रहिए। अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना आपके अंदर सिर्फ नेगेटिविटी को भर देता है, आपके कॉन्फिडेंस को ख़त्म कर देता है। ये आपकी अच्छाई को ख़त्म करके आपको एक नेगेटिव इंसान बना देता है। लेकिन आपका एम खुद को कल से भी बेहतर इंसान बनाने का होना चाहिए, तब आपकी लाइफ सही मायनों में खूबसूरत और कमाल की होगी। और इसको साबित करने के लिए आपको किसी सोशल मीडिया पे पोस्ट की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसी लर्निंग के साथ अब आगे बात करते हैं पांचवें रील की, जो है do not let your children do the anything that you dislike them. अब चलिए इसको समझते हैं। एक बार Jordan ने एयरपोर्ट पर बड़ा ही दिलचस्प नज़ारा देखा था। एक तीन साल का बच्चा था जो बहुत नखरे कर रहा था, टेंट्रम्स दिखा रहा था, वो सबके सामने ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। वो उसके पेरेंट्स उसको अनदेखा कर रहे थे, वो बहुत ही एम्बेरस फील कर रहे थे, लेकिन बस आगे चलते जा रहे थे। बच्चा अपने पेरेंट्स के पीछे पीछे चल रहा था और धीरे धीरे रोई जा रहा था। वो सिर्फ उनका ध्यान अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा था। हो सकता है कि उसको कुछ चाहिए था, लेकिन क्योंकि उनके पेरेंट्स उन पे ध्यान नहीं दे रहे थे क्यों, तो वो इसलिए और ज़्यादा तेज़ी से रोने लगा। आसपास के सारे लोग उनको देख रहे थे। अगर उसके पेरेंट्स अगर एक बार रुक करके उसके बच्चे की पूरी बात सुन लेते तो उसे बात करते तो प्रॉब्लम वहीं पे सॉल्व हो जाती। वो बच्चा शैतानी करना और चिल्लाना बंद कर देता। अगर आप खुद एक पेरेंट है तो आपने भी ये चीज़ ज़रूर से महसूस की होगी। बच्चे कभी-कभी ऐसा करेंगे क्योंकि वो ना समझ है। बच्चे को सही गलत के बारे में सिखाना हमारी जिम्मेदारी है। आप अपने बच्चे के साथ में कैसा व्यवहार करते हैं ये डिसाइड करेगा कि दूसरे उसे कैसे ट्रीट करते हैं। अगर आप इम्पेशेंट होंगे या उसको मारेंगे तो आप दूसरों से अच्छे व्यवहार की उम्मीद कैसे रख सकते हैं। शांत और जिम्मेदार पेरेंट एक खुश और डिसिप्लिन बच्चे को बड़ा करती है। साइकोलॉजिस्ट के कई सालों के रिसर्च रिसर्च से ये बातें सामने आई है कि अपने बच्चे को नई चीज़ें सीखने और जानने के लिए खुला छोड़ दे, लेकिन एक क्लियर लिमिट भी सेट करके बता दे उनको। अगर वो कुछ गलत करते तो उसको तुरंत रोके। इस चीज़ को नज़रअंदाज ना करे तो नहीं तो आपका बच्चा बिगड़ता चले जाएगा, वो कभी भी सही गलत के फ़र्क को नहीं समझ पाएगा। अपने बच्चे के साथ समय बिताइए, उस समय उसका पूरा ध्यान आपका बच्चे पे होना चाहिए। उसको इस बात का एहसास हो कराइए कि आप उसे कितना प्यार करते हैं और वो आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है। इससे जो गहरा रिश्ता और कनेक्शन बनेगा, सिर्फ वो हमारे बच्चे को मिसबिहेव करने से रोक सकता है। उसे मारने, डांटने या सज़ा देने से हम ये कभी हासिल नहीं कर पाएंगे, बल्कि वो हमसे दूर होता चला जाएगा। अपने बच्चे की बात को ध्यान से सुने। आप जितने शांत और जिम्मेदार होंगे, आपका बच्चा उतना ही खुश मिजाज और डिसिप्लिन बनेगा। उसके क्लास के बच्चे उससे दोस्ती करना चाहेंगे।
और टीचर्स उसको पसंद करेंगे उनके पोलाइट नेचर के कारण, बड़े भी उनको अच्छे से ट्रीट करेंगे। तो ये बच्चे का ऑल राउंड डेवलपमेंट करेगा। बच्चों की परवरिश करना आसान काम नहीं है, इसमें बहुत पेशेंस की ज़रूरत होती है। लेकिन आप देखेंगे कि इससे आपके बच्चे पर कितना फ़र्क पड़ता है। ऐसे बच्चे जिम्मेदार, सक्सेसफुल अडल्ट बनते हैं। जो बच्चा ये बात जानता है कि उसके पेरेंट्स उससे प्यार करते हैं और वो उनके लिए इम्पोर्टेंट है, वो एक मीनिंगफुल लाइफ जीता है, उसमें कॉन्फिडेंस होता है और वो साइकोलॉजिकली बैलेंस्ड होता है। तो इसी बात के साथ में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं छठे रूल की, set your house in perfect order before you criticising the world. चलिए इसे समझते हैं। 2012 में एक गनमैन ने एक प्राइमरी स्कूल के 20 बच्चों और छः टीचर्स को गोलियों से भून दिया था। उसने वहाँ एक नोट छोड़ा था जिसमें लिखा था कि इंसान इस दुनिया में रहने के लायक ही नहीं है, हमें ये दुनिया वापस जानवरों को दे देनी चाहिए। उसने ये भी लिखा कि ज्यूइश की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हिटलर एक उपाय लेकर के आया था, वैसे ही मैं भी एक उपाय लेकर के आया हूँ। उसका मानना था कि पूरी मानव जाति को ख़त्म कर देना चाहिए, एक भी इंसान जिंदा जिंदा नहीं रहना चाहिए। इस दुनिया में तो वैसे ही पाप ही भरा हुआ है, ये किसी नरक से कम नहीं तो मरने से क्या फ़र्क पड़ेगा। तो हम सब की लाइफ में कभी ना कभी ऐसा समय ज़रूर आता है जब हम इस गनमैन की तरह निराश और हारा हुआ फील करते हैं। तो दुनिया में क्या क्या हो रहा है वो हम न्यूज़ में देखते रहते हैं, कहीं जंग छिड़ी है तो कहीं भूकंप आया है, सुनामी ने तबाही मचा रखी है, हर जगह करप्शन और गरीबी का माहौल बन गया है। अगर इस तरीके से देखा जाए तो दुनिया सब में एक, सच में एक मायूस जगह है। बट आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। दुनिया की कमियों और बुराइयों के बारे में सोचने से पहले अपने आप को ठीक करने की कोशिश करें। जब आप खुद को ही बदल नहीं सकते तो दुनिया में बदलाव क्या लाएंगे। उन चीज़ों के बारे में परेशान ना हो जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। चेंज की शुरुआत अपने लाइफ से करें। खुद को पूछना स्टार्ट कर दे कि क्या आप अपनी जॉब में अच्छा कर रहे हैं, क्या आप अपने फैमिली को प्यार और रिस्पेक्ट देते हैं, क्या आपने अपनी बुरी आदतों को बदलने की कोशिश की है। एग्जाम्पल के लिए एंटोन चेखव की बात करते हैं। उनके पिता को शराब पीने की लत थी, वो नशे की हालत में रोज़ अपने बच्चों को मारते थे। उनका परिवार गरीब था और वो एक छोटे से अपार्टमेंट में रहते थे। एंटोन के भाई बिल्कुल अपने पिता की तरह हो गए थे, लेकिन एंटोन ने बहुत मेहनत की, उन्होंने पढ़ाई में ध्यान लगाया और स्कॉलरशिप हासिल की। उन्होंने खुद पे अपने पढ़ाई का माहौल का असर होने नहीं दिया। अपनी सोच को पॉजिटिव रखते हुए एंटोन ने बहुत अच्छी मिसाल शामिल की। उन्होंने अपने भाइयों को भी बदलने के लिए एनकरेज किया, अपने घर के माहौल और सिचुएशन को बदला। आगे चल कर के एंटोन बहुत ही सक्सेसफुल राइटर बनेंगे। न, आज भी ना जाने उनके बुक्स कितने लोगों को इंस्पिरेशन दे रही है। और इसी इंस्पिरेशन के साथ में आगे बात करते हैं सेवन चैप्टर की, Pursue what is meaningful not what is expedient. यानी कि जब हम मुश्किल टाइम का सामना करते हैं तब हमारा रिएक्शन आना नेचुरल होता है, परेशान होना और शिकायत करना भी नेचुरल होता है। लेकिन ऐसा करने से इंसान अपनी तकलीफ और मुसीबतों को बढ़ा देता है। इसके बजाय वो शांत होकर के अपने इमोशन को कंट्रोल कर लेगा तो प्रॉब्लम का कोई ना कोई हल ढूंढ सकता है। लेकिन हड़बड़ा जाना गैर जिम्मेदार और इनमेच्योर इंसान की निशानी है।
आपका क्या बिलीफ सिस्टम है, आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आपको आपकी लाइफ के पर्पस और मीनिंग को खोजना होगा। जब आप किसी मकसद से को पूरा करने के लिए टाइम लगाएँगे तो आप देखेंगे कि आप ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड हो गए हैं। और क्योंकि महान मकसद ही अच्छाई और बुराई के बीच का सबसे बड़ा फ़र्क होता है, यानी कि पर्पस। एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर और एक कमज़ोर कैरेक्टर के इंसान में यही फ़र्क होता है। यही एक ऑर्गेनाइज और डिसऑर्गेनाइज लाइफस्टाइल का फ़र्क भी होता है। तो आप इनमें से क्या बनना चाहते हैं, बैटमैन या फिर जोकर, थॉर या लोकी, सेल्फ शर्लॉक होम या फिर ओवरली आरती? तो ये चॉइस आपको करनी है, चूज़ कीजिए। और इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं। आठ लोग टेल द ट्रूथ, एक लिस्ट डोंट लाइक, एक लिस्ट लाइक।